हेलो फ्रेंड्स, चलिए हम लोग सभी जानते हैं आज के top ten current affair question के बारे में, जो कि jharkhand से संबंधित होंगे। ये मुख्यतः JPSC और जेएसएससी के लिए बहुत ही फायदेमंद होंगे। हमारा पहला क्वेश्चन है, रिसर्च मैथडोलॉजी कोर्स की शुरुआत किस विद्यालय में की गई? हमारा ऑप्शन है केंद्रीय विश्वविद्यालय, दूसरा ऑप्शन नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय, तीसरा ऑप्शन विनोबा भावे विश्वविद्यालय और चौथा ऑप्शन रांची विश्वविद्यालय। हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, रांची विश्वविद्यालय। जी हाँ, रांची विश्वविद्यालय के यूजीसी मानव संसाधन विकास केंद्र में सोमवार को रिसर्च मैथडोलॉजी पर दो सप्ताह रिफ्रेशर कोर्स की शुरुआत हुई। इसमें देश भर के विभिन्न विश्वविद्यालयों से अलग-अलग विषयों के सत्तर शिक्षक प्रतिभागी हिस्सा लिए। हमारा अगला क्वेश्चन है, छत पर सोलर प्लांट लगाने के लिए सरकार द्वारा कितनी प्रतिशत सब्सिडी दी जाएगी? पहला ऑप्शन 50 प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन 40 प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन 30 प्रतिशत और चौथा ऑप्शन 60 प्रतिशत। हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकेंड 40 प्रतिशत। जी हाँ, घर की छत पर सोलर रूफटॉप संयंत्र लगाने के लिए 40 फीसदी सब्सिडी दी जाएगी। सब्सिडी की राशि नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की ओर से दी जाएगी। jharkhand की घरेलू छतों पर लगाने के लिए 10 मेगावाट सोलर रूफटॉप प्लांट योजना की मंजूरी भी दे दी गई है। हमारा अगला क्वेश्चन रहा, jharkhand में रिमिल बिरुली किस खेल से संबंधित है? हमारा आंसर ऑप्शन होगा पहला हॉकी, दूसरा बैडमिंटन, तीसरा तीरंदाजी, चौथा तैराकी। जी हाँ दोस्तों, इस पे हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ग, तीसरा तीरंदाजी। रियो ब्राजील 2016 में ओलंपिक के लिए भारतीय महिला तीरंदाजी टीम को कोटा जिले आने वाले jharkhand के तीरंदा-, तीरंदाज रिमिल बुरुली को 2020 ओलंपिक क्वालिफायर के लिए चयन ट्रायल में भाग लेने से वंचित होना पड़ा था। क्वालिफिकेशन के लिए तय नंबर 630 से अधिक 632 होने के बावजूद क्वालिफायर के ट्रायल के लिए मान्यता नहीं दी गई थी। हमारा अगला क्वेश्चन है, 150 मेगावाट का तैरता हुआ सोलर प्लांट कहाँ स्थापित किया जाएगा? हमारा ऑप्शन है धुरवा डैम रांची, Getalsud dam Ranchi, Kanke dam Ranchi, Bada Talab Ranchi. हमारा आंसर होगा option number second, Getalsud dam Ranchi. Ranchi का पहला और अब तक का देश का सबसे बड़ा 150 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन क्षमता वाला तैरता सोलर प्लांट रांची के गेतलसूद डैम पर बनेगा। धुरवा में 50 मेगावाट के प्रतिशत तैरते सोलर प्लांट के लिए जल स्तर ना काफ़ी करने रहने के कारण इसे गेतलसूद डैम में से स्थानांतरित किया जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, राज्य के कृषि सचिव कौन है? हमारा ऑप्शन होगा पूजा सिंघल, डीके तिवारी, सुनील वर्णवाल और चौथा ऑप्शन डीके पांडे। जी हाँ, इस पे हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर क, पूजा सिंघल। राज्य सरकार की कृषि सचिव पूजा सिंघल को बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति का अतिरिक्त प्रभार भी सौंपा गया है। बीएयू बिरसा एग्रीकल्चर, इसकी स्थापना जो कि 26 जून 1921 में हुई थी और इसके उद्घाटन हमारे पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने की थी। अगला क्वेश्चन है, शक्ति ऐप से मिलने वाली सुविधाएँ कौन-कौन सी होंगी? पहला ऑप्शन पुलिस से, दूसरा ऑप्शन फायर ब्रिगेड की, तीसरा ऑप्शन एंबुलेंस की, चौथा ऑप्शन यह सभी की। जी हाँ, इस पर आंसर होगा हमारा चौथा ऑप्शन यह सभी की। शक्ति ऐप, इसके माध्यम से महिलाएँ और युवतियों संकट की घड़ी में सहायता बटन दबाकर पुलिस, एंबुलेंस, फायर ब्रिगेड के अतिरिक्त अन्य प्रकार की सहायता ले सकती है। यह चर्चा में है क्योंकि प्रशिक्षक, शिक्षक और शिक्षिकाओं के बीच जागरूकता अभियान अभी भी चलाया जा रहा है। हमारा अगला क्वेश्चन है, 8 जनवरी को शेख भिखारी की कौन सी शहादत दिवस पर श्रद्धांजलि दी गई है? हमारा ऑप्शन होगा एक सौ तैंतीसवीं, एक सौ तैंतालीसवीं, एक सौ तिरसठवीं, एक सौ चौंसठवीं। हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, एक सौ चौंसठवीं। जी हाँ, एक सौ चौंसठवीं। शहीद शेख भिखारी अंग्रेजों के खिलाफ अठारह में जंग आज़ादी के लिए लड़े थे। जन्म 1819 ईस्वी में Jharkhand के रांची जिला बुढ़मू में इनका हुआ था। 8 जनवरी अठारह को चुट्टू घाटी पर मैकडोना द्वारा शेख भिखारी और उनके साथ ही साथ ही टिकेट उमराव सिंह को चुट्टू पहाड़ी के बरगद के पेड़ पर फांसी दे दी गई थी।
हमारा अगला क्वेश्चन है, अकादमिक उत्कृष्ट पुरस्कार किसे दिया गया है? हमारा ऑप्शन होगा doctor Ritika Ritu, option number two doctor Rita Kumari, option number three doctor Heren Toppo, option number घ डॉक्टर विमला मुंडा। जी हाँ, इस पे आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ख डॉक्टर रीता कुमारी। बेंगलुरु में आयोजित भारतीय विज्ञान कांग्रेस अधिवेशन में मारवाड़ी कॉलेज के मनोविज्ञान विभाग की सहायक प्राध्यापक डॉक्टर रीता कुमारी को एकेडमिक उत्कृष्टता पुरस्कार दिया गया। उन्हें यह पुरस्कार मनोविज्ञान में उत्कृष्ट शोध पत्र प्रस्तुति के लिए दिया गया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, फ़िल्म खुन्नस के निर्देशक एवं लेखक कौन है? हमारा ऑप्शन है नरेंद्र पांडे, अगला ऑप्शन मुकेश राज सिंह, तीसरा ऑप्शन स्वाति शर्मा, चौथा ऑप्शन अमरेंद्र तिवारी। आंसर बनेगा हमारा दूसरा ऑप्शन मुकेश राज सिंह। जी हाँ, खुन्नस पिक्चर। इस फ़िल्म में लीड की भूमिका में हजारीबाग के नरेश कुमार और रामगढ़ के देवा है। वही अभिनेत्री के रूप में प्रिया कुमारी है, जो हजारीबाग की ही रहने वाली है। इस फ़िल्म में अधिकतर कलाकार jharkhand से संबंध रखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, पैंसठवीं राष्ट्रीय स्कूली सिमलम प्रतियोगिता में jharkhand ने कुल कितने पदक जीते? पहला ऑप्शन चार, दूसरा ऑप्शन सात, तीसरा ऑप्शन दस और चौथा ऑप्शन बारह। जी हाँ, इस पे हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा ख, जो कि सात है। jharkhand के खिलाड़ियों ने अलग-अलग आयु वर्ग में राष्ट्रीय स्कूल स्कूली सिमलम प्रतियोगिता दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में कुल सात पदक अपने नाम कर लिए। जी हाँ दोस्तों, अगर हमारा जानकारी आपको अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।